सन 1324 Africa का पश्चिमी देश माली, जहां का राजा है mansa musa. सोने के खदान, नमक, हाथी के दांत और कई जरूरी चीजों के व्यापार ने इसे इतना अमीर बना दिया है कि आज तक कोई भी मानव इतिहास में इतना अमीर नहीं हुआ। एक अनुमान के मुताबिक उनकी संपत्ति 400 बिलियन डॉलर की थी। अब ये कितना होता है? आप इस बात से समझ सकते हैं कि पाकिस्तान की कुल जीडीपी करीब साढ़े तीन सौ बिलियन डॉलर की है। तो जितना पैसा उस देश में 23 करोड़ लोग मिलकर कमा रहे हैं, उससे ज्यादा तो इस एक आदमी के पास था। जनाब ने 1324 में हज करने का फैसला किया। मिस्र अर्थात इजिप्ट के लोग अभी ये नहीं जानते कि mansa musa का ये फैसला उनके लिए आपदा लाने वाला है। कैसे? सोने के सिक्कों के रूप में। अब आप बोलोगे कि यार ये क्या मजाक है। अब ये जानने के लिए कहानी में आगे बढ़ते हैं। मूसा का कारवां, जो कारवां कम और एक चलता फिरता शहर ज्यादा है, क्योंकि उसमें है हजारों सैनिक, खाने पीने का सामान, हजारों हजार जानवर और कई टन सोना। हाँ भाई, ठीक सुना, कई टन सोना। मूसा की सेवा के लिए है बारह हजार दासियां, जो सिर्फ रेशम के कपड़े पहन, और उस जमाने में रेशम सिर्फ चीन से आता था, जो Africa से आपको जैसे पता है कि काफी दूर है। तो आप समझ लीजिए इनकी रईसी। अब ये लश्कर सहारा रेगिस्तान को पार करके कायरो, जो आज भी मिस्र की राजधानी है, वहां पहुंचा। उसने गीजा की पिरामिड के पास अपना तंबू गाड़ा। वहां उनकी मुलाकात मिस्र के मामलुक वंश के सुल्तान अल मलिक अन नसीर से हुई, जो खुद में एक बहुत ही दिलचस्प कहानी है और ये कहानी फिर कभी सुनते हैं। मूसा ने न सिर्फ वहां के सुल्तान और उनके दरबारियों के बीच सोना बांटा, बल्कि पूरे शहर में ऐसा कोई नहीं था जिसे उन्होंने एक सोने का सिक्का न दिया। और ये काम वो पूरे रास्ते में भी करते आ रहे थे। मतलब ये समझ लीजिए कि पूरे राज्य में अब सब माला माल हो गए। ये गरीबों का मसीहा तीन महीने कायरो में रहकर मक्का की तरफ आगे बढ़ता है और रास्ते में दरियादिल आदमी सब में उसी तरह सोना बांटता है। अब आप सोचोगे कि यार इस आदमी का सोना खत्म क्यों नहीं हो रहा, तो इसका जवाब है कि इसके पास सिर्फ सोना ढोने के लिए थे अस्सी ऊंट और हर ऊंट पर लदा था सौ किलो से भी ज्यादा सोना। और याद होगा वो रेशम पहनी हुई बारह हजार दासियां, तो उनमें हर एक के पास था डेढ़ से दो किलो सोना अलग से। तो फिर क्या हुआ? आगे की कहानी समझने के लिए समझते हैं आज का टर्म Inflation या महंगाई या मुद्रास्फीति की दर। आईएमएफ कहता है inflation is the rate of increase in prices over a given period of time. Hindi में कहें तो मुद्रास्फीति एक निश्चित अवधि में कीमतों में वृद्धि की दर है। चलिए इसे और आसान बनाते हैं। आप आए हैं तरबूज खरीद, आप देखते हैं कि दुकान में एक ही तरबूज है और उसकी कीमत है पचास रुपए। वहां एक और आदमी आ जाता है और कहता है कि वो सौ रुपए में उस आखिरी तरबूज को खरीदेगा। तभी वहां खड़ा तरबूज का एक तीसरा लालची आदमी कहता है कि मुझे दे दो वो तरबूज, मैं दो सौ रुपए देने के लिए तैयार। अब आप तो उसे खरीद नहीं सकते क्योंकि आपके पास है सिर्फ पचास रुपए। तो वो तीसरा आदमी उसे खरीद लेता है। आपके देखते ही देखते Inflation चार सौ प्रतिशत बढ़ गया।
ऐसा क्यों हुआ? ऐसा हुआ मांग और आपूर्ति में असंतुलन पैदा होने से। मांग मतलब डिमांड, आपूर्ति मतलब सप्लाई। डिमांड एंड सप्लाई का इम्बैलेंस होता है तो चीजों के दाम बढ़ते या घटते हैं। यहाँ तरबूज की डिमांड ज्यादा थी और सप्लाई कम, वहीं पैसों की सप्लाई मार्केट में ज्यादा थी। तो एक फ्री इकोनॉमी में चीजों की कीमतें डिमांड एंड सप्लाई से ही डिटरमिन होती हैं। आपने देखा होगा जब प्याज या टमाटर की सप्लाई कम होती है तो उसकी कीमतें आसमान छू देती हैं, क्योंकि उनकी डिमांड तो हमेशा रहती है मगर सप्लाई कम हो सकती है खराब फसल, खराब मौसम या और किसी कारणों की वजह से। रेट ऑफ Inflation या मुद्रास्फीति की दर अगर बेकाबू हो जाए तो अर्थव्यवस्था के लिए बहुत खतरनाक हो सकती है। कैसे? निवेशकों के लिए देश में इन्वेस्ट करना महंगा पड़ जाएगा और निवेशक दूर रहेंगे। फिक्स्ड इनकम वाले सैलरीड लोग बच्चों की फीस तक नहीं भर पाएंगे क्योंकि उनके खाने पीने, दवाइयों जैसी आवश्यक चीज़ों के खर्चे बढ़ जाएंगे। हालत और ख़राब हुई तो उन्हें अपनी सेविंग से ही पैसे निकालने पड़ेंगे और उनकी सेविंग्स भी खत्म हो जाएगी। तो इस हालत में सरकार के पैसे भी कम हो जाते और सरकार ज़्यादा टैक्सेस लगाती है, जिससे Inflation और बढ़ जाता है और लोग गरीबी रेखा के नीचे चले जाते हैं। और श्रीलंका और पाकिस्तान इसके उदाहरण हैं और वो भी उससे उबर नहीं पाए हैं अभी तक। उनकी सरकारें जो पहले से कर्जे में डूबी हुई थी, टैक्सेस बढ़ा रही है और कर्जे ले रही है पिछले कर्जों के इंटरेस्ट को चुकाने के लिए, और जनता गरीब से गरीब हो रही है Inflation की वजह से। लेकिन जैसा कहते हैं ना, friction is a necessary evil. पहिए को घुमाने के लिए फ्रिक्शन का होना जरूरी है। ज्यादा हो तो बढ़ नहीं पाएगा, कम हो तो फिसल जाएगा। उसी तरह अगर Inflation का फ्रिक्शन ना हो तो इकोनॉमी की गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी, चीजों के दाम नहीं बदलेंगे और ना ही आपकी सैलरी बढ़ेगी, ना ही आपको क्वालिटी ऑफ लाइफ में कोई सुधार मिले। अर्थात Inflation अपने आप में बुरा नहीं है, लेकिन अगर वो बेकाबू हो जाए तो महाविनाश। अगर भारत जैसे देश के लिए यही रेट ऑफ Inflation दो से तीन प्रतिशत के रेंज में रहे तो वो अर्थव्यवस्था के लिए बहुत ही अच्छा है। आपकी इनकम और चीजों की कीमतें सही अनुपात में बढ़ेंगी, जिससे ना आपको नुकसान होगा ना ही अर्थव्यवस्था को। अब आपको अगर मुद्रास्फीति की दर यानी रेट ऑफ Inflation समझ में आ गई हो तो कहानी में आगे बढ़ते हैं। mansa musa कई महीनों बाद हज से वापस लौट रहा है। वो देखता है कि मिस्र की अर्थव्यवस्था चरमरा गई है, चारों ओर गरीबी, क्योंकि उसने वहां की इकोनॉमी में इतना सोना डाल दिया कि सोना जो उस जमाने की करेंसी भी थी, उस करेंसी का वैल्यू गिर गया क्योंकि उसकी सप्लाई इतनी ज्यादा हो गई थी। हर चीज महंगी और सोना होते हुए भी लोग अपनी जरूरतों की चीजें नहीं खरीद पा रहे थे क्योंकि सब कुछ पहले से कई कई गुना महंगा हो गया। अब न सिर्फ इजिप्ट बल्कि पूरे मिडिल ईस्ट में रिसेशन फैल चुका था और उन्हें बारह साल लग गए इसे निकलने के लिए। सोचिए, बारह साल की गरीबी और भुखमरी जो अब कई देशों में फैल चुकी, और वो भी इसलिए कि एक आदमी ने सब लोगों में मुफ्त सोना बांट दिया।
अब इस कहानी में हम न सिर्फ Inflation का सप्लाई और डिमांड के साथ रिश्ता समझ सकते हैं, बल्कि ये भी समझ सकते हैं कि सरकारें अगर गरीबी हटाने के लिए पैसे छाप के गरीबों में बांट दे तो उसका क्या बुरा असर पड़ सकता है। आप एक पूरी जनरेशन को भूखा मार दोगे ऐसी गलती करके। वीडियो खत्म करने से पहले आपके लिए कुछ सवाल। एक बहुत ही अमीर आदमी अगर मुफ्त में पैसे बांटने लग जाए तो क्या उससे लोगों का सच में भला होगा? और अगर यही काम सरकार करे तो मुफ्त में पैसे या चीजें बांटकर, जैसे चुनाव के पहले कुछ पार्टियां वादे करती है ना, मुफ्त बिजली, मुफ्त बस टिकट, मुफ्त की टीवी और न जाने क्या क्या, बेसिकली फ्रीबीज एंड सब्सिडीज के रूप में, तो क्या इन चीजों की लालच में फंसकर हम अपना भला कर रहे हैं या हम अपना नुकसान कर रहे हैं? कमेंट करके जरूर बताएं और हम आपके विचार जरूर सुनना चाहेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि आपको Inflation क्या है ये समझ में आ गया होगा। कर लीजिए सब्सक्राइब, इसमें सोना नहीं लगता है। और ऐसे फाइनेंस अर्थात वाणिज्य से जुड़े विषयों को हिंदी भाषियों तक सरल शब्दों में लाने का हमारा प्रयास अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें।